जी, आज मैं जा रही हूँ टमाटर की चटनी बनाने। आजकल टमाटर का सीज़न है, इसको बना करके रख दीजिए, हफ्ता दस दिन रहता है। तो हम बना रहे हैं और पहले मैं इसको काट रहे हैं। देखिए, इस तरह से दो टुकड़े में काट लेना है, फिर उसके बाद में इसको ऐसे कद्दूकस कर लेना है, इस तरह से इसको घिस लेना है पूरे टमाटर को। आसान है, बहुत जल्दी ऐसे हो जाता है। तो इस तरीके से हमने करीब दस टमाटर लिए थे और दस टमाटर को हम घिस दिए हैं बारीक बारीक। पूरे इतने बड़े थे, बड़े बड़े साइज़ का दस टमाटर है, हम घिस दिए हैं और पूरा टमाटर दस का दस हम यहाँ रख दिए हैं घिस करके और आगे का हम इसका प्रक्रिया कर रहे हैं। तो मैं चटनी बनाने के लिए कढ़ाई चढ़ा दी हूँ गैस पे और मैं इसमें तीन बड़े मिर्चे डाले हैं, तीन से चार, और ये तेज पत्ता है और हम थोड़ा सा इसमें सौंफ डाल रहे हैं। सौंफ से टेस्ट अच्छा आता है। अभी जल जा रहा है, तो तड़क जा रहा है, तो हम बना रहे हैं आगे का मिर्चा और ये मेरा सौंफ तड़क गया है। अब हम इसमें टमाटर डाल रहे हैं, जो टमाटर हम घिस के रखे थे। तो ऐसे मिक्स कर लेना है, ऐसे चलाना है इसको। इसमें जो है कि हम अदरक डाल रहे हैं, करीब करीब दो इंच अदरक है, हम घिस लिए हैं इसको भी। अदरक से थोड़ा टेस्ट अच्छा आता है, अदरक सेहत के लिए भी सही रहता है। अब मैं इसमें एक चम्मच करीब गरम मसाला डाल रही हूँ और आगे हम एक चम्मच करीब लाल मिर्च डाल रहे हैं और इसमें हम थोड़ी सी खट्टा मीठा करने के लिए हम आधा चम्मच करीब नमक डाल रहे हैं। और इसमें चीनी जो है थोड़ा ज़्यादा मात्रा में पड़ता है, तो इसमें हम पाँच छः चम्मच करीब हम चीनी डालेंगे। दो, तीन, चार, एक पाँच और ये छः, इतना हम चीनी डालेंगे और इसको अच्छे से पका रहे हैं। तो टमाटर का खट्टी मीठी चटनी बनके तैयार हो गया। तो देखिए इस तरह से बनता है। देखिए पूरी टमाटर के जो भी पानी था एक्स्ट्रा वो सूख लिया है, पूरा सूख गया है। अब हम इसको निकाल देंगे। तो चटनी बनके तैयार हो गया। देखिए कितना अच्छा बना है, बहुत टेस्टी है, झटपट बनता है और आसान भी है। घर में जैसे पराठा के साथ खा लीजिए और रोटी है रोटी के साथ खा लीजिए। कितने लोग दाल चावल के साथ खाते हैं और घर में आसानी से बन भी जाता है। एक बार बनाइए, खाइए और आप लोग कमेंट करके बताइए कैसा बना है।